घर बेट करके आप जो है प्लाइशेंस बना सकते हैं नाजिती में बहुत कभी दो कतब आगे दो कतब पीछे चलने पड़ते हैं वे अपने एक आरहों सो पचास बस से खरीदी हैं हम अपने परिवन निग्यम की जुकिनी डिपो हैं उसको हम हवायाटा की तरह बनाने जा रह है फिलहाल जबसे ये मंत्री पद इन्होंने संभाला है परिवान वेगा का तब से किन तब्दीलियों को लाने में काम्याब रहे हैं और क्या कुछ खामिया ये स्वयम अपने विभाग के द्रिष्टी से देखते हैं सर बाचीत के शुरुवारत यहीं से करेंगे परिवान हैं रहनाम करWest काथ कि शुरुवा से कंटीन से ज़ढ़ा एनने के लिए उनको हावागमन की बेतर सुवधा दे इसके लिए नहीं कितनी बेतर सुष्वधा दे सके इसै का कोई सीमा नहीं औरल बेतर ai são but sickly ने समय पर बसे चले समय से पहुँंचे लोगों को आरमदाय को प बहुत सारी ब्रवस्ता हैं तो उसमें जतने हम आच्छा कर सकते हैं, उसके लिए हम प्रियास करने हैं, और हमने बहुत सारे चेंजर लाए हैं, हमने परिवन विभाग में डाइविंग लाइसेंस बनाना एक बहुत बड़ी जटिल समस्या थी, हमने उसको ओंलाइन कर दिया है. आज घर बेट करके आप लाइसेंस बना सकते हैं. सत पर तिसल्ञत हमने अपनी लाइसेंस को ऑंलाइन कर दिया. और परमानेट लाइसेंस के लिए भी हम जो है अटोमेटिक सुमुलेटर लगा रहे हैं हर जनपदों में सोला जगों पर लगा चुके हैं अब जो है हर बेक्ति को उसे गुजरना पड़ेगा और वो सेंसर से वो जो है अबजर्ब करता है तो आप जदी सही दक्षे चालक हैं तो आप पास हो जाएंगे और जदी आपकी कहीं तुरूटी है तो कम्पूटर ही बता देगा कि आपको यहां यहां पर आप जो है आप गलत है तो सी थितितिम आपका लाइसेंस नहीं बन सकता है तो आप अब किसी को कोई न वन भास सकता है अना किसी को कोई जो है रोख सकता है तो अब जो है Uस ब्र Caleb कर रहे हम ऊंलाइन पर कर दीये कि छूटी हो रात हो जब चाहिए तब हमने पर मेषर सकते है यह तो अपने अपने कारेकाल के जो गुड वर्क है उनकी बात की आप ऑफिस से भी बाहर निकल रहे हैं रैंडम चेकिंग कर रहे हैं रेट्स कर रहे हैं जो एक आटियो ऑफिस के इर्द गिर्द एक जो पारंपरी छवी बनी हुई है करप्शन की उसको तोड़ना कितना मु रुज विलेने के लिए पहले कितनी बारा मारी थी अब तो मैंने दिजिटल स्लेचर कर दिया कि आपको अधिकारी को सी नेचर भी नहीं करना गःम पोर बिलेगी हुई हुट है टिकट भी अनलाइन कर रहे हैं हमने अच्छ टिकट को मशी लगा दिया आप मशीन से करिये आप यहां टिकट करेंगे, हमको हमारा लखनु में पता चल जाएगा, कि हमारी इस बस में कितने लोग चल लें, तो अब मैं सब चीजों को अनलाइन कर रहा हूं, वैं भर्षाचार मुक्त जो उत्तर प्रदेश में जोगी जी की मंसा है, उसके अनुरूप कार रहा हूं, हमन करेंगे, और हर जो है, हमारे जो जिला अस्टर के जो हमारे बस अड़े हैं, तो सब हावे अड़र की तरह बनेगे, कब तक उमीद किया जाए मंत्री जी कि जो पुराने बस के जो भी काफिले हैं, वो रिप्लेस हो जाएंगे, नहीं बसे आएंगे, देखिए, देखिए, अभी हमने 1150 बसे खरी दी हैं, करोना काल में दो बरसों में कोई बसे नहीं खरी दी गई, तो बस नहीं खरी दी घरते जाएंगे, और पुराने को हटाते जाएंगे, अब प्राइबेट पार्टनर को भी बुला रहे हैं, मल्यानुबंदी दो करके, कम बसे थी मेरे पास, अब हम उसकी दारह बढ़ा रहे हैं, अब जब ज़्यादा लोग आएंगे, हम गारा काम है लोगों को सुधा देना, वह हमारा अदेश से पैसा कमाना नहीं है, हमारी प्रिवन निगब तो चाहता है कि वहां पर जहां पर अभी तक कोई बसे नहीं चलती हो, वहां पर अभ तो वहां से चलाना है जहां पर लोगों को बने सुधा हो, बने बारे घाटे में चले, तो इसलिए 12,000 दो संगाओ भी बच्चे हैं, वहां भी बसे चलाने जा रहे हैं, ग्रावीड सिवा अलग से निकालने जा रहे हैं आप जोइनिंग कमिटी में थे, आपने काफी एक्टिव रोल अदा किया था, 2017 के पहले जो सूब अस्पा के साथ प्रीपोल एलाइंस हुआ था उसमें, और अभी भी सारवदिक मंच से इस बात को वह एड्मिट करते हैं, परकाश राजवर कि आप से उनके परसनल रिलेश विदाजिती में बहुत कभी दो कदम आगे, दो कदम पीछे चलने पड़ते हैं, तो समय के साथ नेड़े होंगे, क्या असार लग रहा है, क्योंकि आप लोग तो इस बात को लेकि बड़े आश्यवत थे कि विदान सभा चुनाव के पहले वह आपके साथ रहेंगे, लेकि भाजपा के साथ उनका सिधानतिक रूप से समझस्ता है, क्योंकि जो बातें वो करते हैं दलितों को, बंचीतों को, गरीबों के लिए, वो काम बोदी जी और जुबी जी करते हैं आखरी सवाल, जिस तरीके से जीरो टॉलरेंस क्राइम को ले करके स्टेट गवर्मेंट क्लेम कर रही है, अभी पिछले दिनों मुखतार अंसारी के बेटे पर एडी ने आक्शन लिया, उनके रिलेटिव पर भी एडी ने आक्शन लिया, उनके बड़े भाईया इस तरह के आक्शन लिये जा रहे हैं, ताकि बेरुजगारी, गरीवी जैसे मुद्दों से आम आदमी का ध्यान बढ़का जा सके, कैसे देखते हैं आप उनके बैया, देखिए भाजपा में किसी ब्यक्ति या ब्यक्ति विशेष, जाति विशेष, जाति विशेष के लेकर प्रदेश में कानून का राज है, कानून का उलंगें जो भी करेगा, चाहिए वो कितना भी ताकतवर क्यों नहों, उस पर सब पर जो है कानून लगू हो, अंतिम सवाल, आपके विभाग को लेकर के ही बाचित को यहां हम खात्म करेंगे, ऐसी वो कौन सी महत्वा कांग्श आपके खुद की विभाग की, जो मंत्री होने के बाद आपने प्लान की है, और आने वाले दिनों में एक बड़े प्रोजेक्ट के तोर पर परिवहन विभाग में देखने को मिलेगा, हम अपने परिवहन निगम की जितनी डिपो हैं, उसको हम हवायटा की तरह बनाने जा और बहुत जल्द आपको जो है, अभी इसी महीने 24 बसड़ों को हम केबिनेट से उसको ले जा रहे हैं, और उसको बनाना शुरुवात करेंगे, और फेजवाइज करके 75 जिलों में हमारे जो बसड़े होंगे, उहावायटा के तरह होंगे, सभी सुविधा से व्यूक्त हों लोगों को बैठने का अच्छा रहेगा, हमारी मताएं बहने को लिए अलग से वेवस्ता रहेगी बैठने की, अच्छे सोचाले होंगे, वहीं पर खरिदने के लिए वहाँ दुकाने होंगी, ठारने के लिए होटल्स होंगे, और कई जगों के बसे एक जगप एक छट के न आत्रा आपके लिए ठाकाओ नहीं होने वाली है, बोरिंग नहीं होने वाली है, बलकि एयरपोर्ट की तर्ज पर यूपी रोडवेज के बस स्टैंड का भी अप्डेडेशन किया जाएगा, पैसेंजर एमिनिटी जो है उसमें इदाफा किया जाएगा, मिते उश्कमार सिं हाजी पूट